भारत गौरव आचार्य श्री pulak sagar ji गुरुदेव के प्रवचन और लेटेस्ट धार्मिक भजन व कार्यक्रम निशुल्क देखने व सुनने के लिए हमारे YouTube channel Jinsharnam media को आज ही सब्सक्राइब करें।
का जन्म हुआ। महासेन राजा लक्ष्मणा माता के घर में चंद्रमा के समान, चंद्रमा से भी ज्यादा उज्जवल एक तीर्थंकर का जन्म होता है, जिसे चंदा प्रभु भगवान के, अरे चंद्रमा में तो दाग होता है, लेकिन हमारे चंदा प्रभु में कोई भी दाग नहीं, बेदाग जिंदगी जिन्होंने जी, ऐसे हमारे भगवान दर्पण को देख करके विरक्त हो जाया करते हैं। तुम कितने बार दर्पण देखते हो? आए थे तो देखा था शीशा? नहीं देखा? एक को तो मैं देख रहा था, वो गाड़ी में जो लगा रहता ना गाड़ी देखने का, उसी को घुमा के देख रहा, हेयर स्टाइल संभाल रहा है। इनका बाहर आदमी तुझे यहाँ भी चैन नहीं। और ये महिलाएं, ये इंद्राणियां, ये श्राविकाएं बैठे हैं, पर्स में नोट भी होंगे और एक छोटा सा शीशा भी होगा, एक रुमाल भी होगा, चेहरे को देखने के लिए, चमकाने के लिए। विचार कितनी बार से दिन में पांच छह बार तो शीशा देख लेती हो ना? नहीं देखती? बोलो ईमानदारी से, देख लेती हो? नहीं, शीशा देखना चाहिए, कोई बुरी बात नहीं है। दर्पण देखो, मैं विरोध नहीं करता हूं कि दर्पण नहीं देखना चाहिए। और एक बात याद रखना, जो सुंदर हो, जो बहुत सुंदर हो ना, उसको दिन में पांच बार शीशा देखना चाहिए। कितनी बार? और जो बदसूरत हो उसको दस बार शीशा देखना चाहिए। मैं विरोध नहीं करूंगा दर्पण देखने का, बहुत दर्पण देखो, बहुत शीशा देखो। जो सुंदर हैं उन्हें दस बार पांच बार देखना चाहिए, जो बदसूरत हैं उन्हें दस बार दर्पण देखना चाहिए। जहां टाइम मिले वहीं दर्पण देख लो। क्यों? क्यों देख लो दर्पण? मैं कितना सुंदर, कितना स्मार्ट, कितना हैंडसम, कितना सुंदर दिखता हूं, ये तो देखो ही, वो तो दिखेगा ही, उसकी कोई जरूरत नहीं है उसको इंटेंशन बनाने की। जो सुंदर आदमी हो उसे दर्पण देखना चाहिए कि जितना सुंदर मेरा चेहरा है उतना सुंदर मेरा व्यवहार बन जाए तो मेरा जीवन धन्य हो जाएगा, मेरी जिंदगी सार्थक हो जाएगी। चेहरा सुंदर और चरित्र बदसूरत, चेहरा सुंदर व्यवहार सुंदर नहीं। चेहरे के सुंदर लोग दर्पण में देखा करो कि जितना सुंदर मैं दिखता हूं ना, उतनी सुंदर मेरी वाणी भी होना चाहिए, उतना सुंदर मेरा बोलचाल होना चाहिए, उतना सुंदर मेरा व्यवहार होना चाहिए। और बदसूरत आदमी को दस बार दर्पण देखना चाहिए। क्यों देखना चाहिए? कि दर्पण में वह यह देखे कि देख बेटा, चेहरे की वजह से तो तुझे कोई पूछेगा नहीं, क्योंकि तू ऐसा बदसूरत पैदा हुआ है, काला कलूटा, शकल कुछ है ही नहीं है। विचार करिए, ऐसे देखो कि भाई चेहरे की वजह से तो मुझे इस दुनिया में सम्मान मिलने वाला नहीं है, चरित्र की वजह से तो कोई चेहरे की वजह से तो कोई मेरी जय जयकार करेगा नहीं। दस बार इसलिए देखो कि चेहरा सुंदर नहीं हुआ तो क्या हुआ, जितना बदसूरत मेरा चेहरा है उससे अच्छा मैं अपना चरित्र बना करके जीऊंगा। और ये दुनिया चेहरों को याद नहीं करती, ये दुनिया चरित्र को याद किया कर। चरित्र अच्छा, आप बताइए, विचार करिए, कोई स्त्री बहुत सुंदर है, इतनी सुंदर, इतनी सुंदर, कितनी सुंदर, बोलो बोलो, कौन बोला हमारी जैसी है? बहुत सुंदर स्त्री है, बहुत अच्छा चेहरा है, कश्मीर की कली है, लावण्य की धनी है, लेकिन एक बात बताओ, यदि उसका बोलचाल अच्छा नहीं है, उसकी भाषा अच्छी नहीं है, तो चेहरे की सुंदरता कितनी देर अच्छी लगेगी? बोलो, एक सुंदर चेहरे को आप कितनी देर देखना चाहोगे? एक दिन देखो, दो दिन देखो, तीन दिन देखो, चार दिन देखो, एक दिन लगेगा यार क्या वही वही चेहरा दिखते रहता है। ज़्यादा सुंदर चेहरा ज़्यादा देर अच्छे नहीं लगा करते हैं। लेकिन एक लड़की बिल्कुल काली ढाली है, देखने में सुंदर नहीं है, बहुत खूबसूरत नहीं है, लेकिन बोलती है तो ऐसे बोलती है मुंह से फूल झर रहे हों, बड़ों को सम्मान देकर बात करती है, छोटों को प्यार देकर के बात करती है, इसका व्यवहार बहुत अच्छा है। एक बात बताइए, चेहरे की सुंदरता ज्यादा दिन चलती है या व्यवहार की सुंदरता ज्यादा दिन चला करती है? आदमी का व्यवहार अच्छा होना चाहिए, आदमी का आचरण अच्छा होना चाहिए, आदमी का चरित्र अच्छा होना चाहिए। सदियों सदियों महका करता है चरित्र, ध्यान रखना। चंदा प्रभु भगवान को आज हम याद कर रहे हैं, चंदा प्रभु भगवान की हम पूजा कर रहे हैं, आज से अरबों वर्ष पहले हुए। उनका चेहरा याद है क्या अपने को? देखा ही नहीं होगा, पता ही नहीं है, मूर्ति में देखा है, ओरिजिनल चेहरा याद है क्या चंदा प्रभु भगवान का? नहीं। ध्यान रखना, हमारा धर्म, हमारी संस्कृति, हमारा भारत चेहरों को पूजने वाला नहीं। हजारों लाखों वर्ष पूर्व हुए चंदा प्रभु के चरित्र को आज सारी दुनिया पूजा करती है। आज उनका, उनके चरित्र की पूजा हो रही है, उनके गुणों की पूजा हो रही है, उनके गुणों की आराधना हो रही है। अभी पूछा ना क्या चढ़ा रहे हैं, भगवान के गुणानुवाद कर रहे हैं। गुण पूजे जाते हैं, चरित्र पूजा जाता है, व्यवहार पूजा जाता है, धन दौलत या माया नहीं पूजी जाती है। ध्यान रखना, ज्यादा गोरे गोरे होने से भी कुछ नहीं होता है। चूना कितना गोरा होता है, चूना देखा है कितना गोरा होता है? एक चम्मच मुंह में डालो पता पड़ जाएगा गोरा क्या होता है। और काली काली जामुन खा लो तो खाने का मजा अपने आप आ जाया करता है। उसमें गुण है, चूने में गुण नहीं है। चूना तो गाल को फाड़ करके रख देगा। ध्यान रखना, चरित्र हमारा अच्छा होना चाहिए।
हमारे मर जाने के बाद कोई हमारा रूप रंग याद नहीं करेगा। हमारे मर जाने के बाद कोई हमारी दौलत याद नहीं करता है। हमारे मर जाने के बाद कोई हमारे अच्छे मकान को याद नहीं करेगा। किसको याद करेगा? वो आदमी अच्छा था तो अच्छे रूप में याद करेगा, और वो आदमी बुरा था तो उसे बुरे रूप में याद। हमारे व्यवहार को याद किया जाएगा, हमारे चरित्र को याद किया जाएगा, हमारे आचरण को याद किया जाएगा। ध्यान रखिए, हमेशा गुणों की ही पूजा की जाती है। गुण होना चाहिए, सद्गुण, जिनेंद्र के गुण होना चाहिए, भगवान के गुण होना चाहिए। बातों से भगवान नहीं बनते, गुणों से भगवान बना करते हैं। ईश्वर के गुण क्या हमारे अंदर पैदा हुए? जब हमको गुस्सा आ रहा है तो उस समय थोड़ा सा दिमाग लगाना कि मुझे भगवान बनना है, और भगवान कभी गुस्सा नहीं किया करते हैं। जब आलू प्याज खाने को बैठो तो सोचना मुझे भगवान बनना है, भगवान क्या आलू प्याज खाते हैं? जब रात्रि में भोजन करो तो सोचना मुझे भगवान बनना है, क्या भगवान रात्रि में भोजन करता है? जब छल कपट करो तो सोचना मुझे परमात्मा बनना है, क्या भगवान छल कपट किया करते हैं? ध्यान रखिए, भगवान के गुणों की आराधना, गुणानुवाद, उसी को पूजा कहते, उसी को विधान कहते, उसी को भक्ति कहते हैं। रोज हो रही है पूजा, रोज गुणों की आराधना की जा रही है। अपने आप को देखें। एक राजा था, उसके पास बहुत खजाना था, अपार धन वैभव था, बहुत बटोर रखा था, लूट खसोट करके दूसरे राज्यों का भी धन उसने युद्ध कर करके अपने अंडर में कर लिया। उसने एक जंगल में दूर एक भंडार बनाया, एक खजाना बनाया कि हमको यहां पर अपना खजाना छिपा करके ध्यान रखना। पैसा नहीं होने से भी नींद खराब होती है और ज्यादा होने से और ज्यादा खराब होती है। सो ही नहीं पाता है आदमी, जागते ही रहता है आदमी। एक बार क्या हुआ, एक आदमी, मेरा चातुर्मास था एक शहर में, एक आदमी आया, मैं ऐसे तखत पे बैठा था, उसने सोचा यार पैसे लेकर आया था, और पैसे लेकर आया तो उसने क्या किया, आहार देना था, जल्दी से पैसे की थैले मेरे तखत के नीचे डाल दी। अब मुझे तो पता ही नहीं कि नीचे क्या है, उसने भी नहीं बताया। लेकिन वो अब जाके कपड़े बदल करके आहार देने लगा, थैला नीचे डाल दिया, नोटों से भरा हुआ। उसने सोचा यार इससे ज्यादा सुरक्षित स्थान कौन सा होगा, लॉकर में चोरी हो सकती है, किसी को रखाऊंगा तो महाराज के पास कौन चोर आएगा चोरी करने के लिए। और आहार देके वो थोड़ा बाजार चला गया। अब वो तो चला गया, पता चला कि नीचे नोट रखे हैं। अरे मैंने कहा ये पैसा किसका रखा है? अब वो पट्टा तो चला गया, हमारी नींद हराम। हम बाहर जाएं तो दिक्कत हो, डर लगे कोई देखे तो क्या कहेगा, कोई उठा के ले गया तो मेरी क्या जिम्मेदारी है। वो तो मस्त आराम से शॉपिंग कर रहा है बाजार में, चौकीदार हमको बना करके चला गया, हम संभाल रहे उसका पैसा। वहां से फोन आया, महाराज को बोलना उनके नीचे मेरा कुछ रखा है, संभालना। अरे महाराज संभालेंगे। अरे दिगंबर हो गए, तन का कपड़ा छोड़ दिया, तेरे पैसे की रखवाली करते रहे। तीन बजे लौटा बाजार से, जैसे ही आया मैंने कहा इधर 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 आ, कहां गया था? अरे कोई चिंता नहीं महाराज। मैंने कहा मुझे चिंता में डाल के खुद निश्चिंत हो रहा है, है? खुद कह रहा है कोई चिंता। मैंने कहा उठा अभी इसी को, ये, ये जो तेरी चिंता है ना वो मेरे तखत के नीचे पड़ी है, इसको उठा और मुझे चिंता मुक्त कर। है? विचार करिए, सोचिए, जिनके पास है ना वो और ज्यादा टेंशन में है। जिसके पास नहीं इतने ही है ना, चलो हमारे पास कम है कोई बात नहीं है, दाल रोटी चल रही, घर परिवार चल रहा है। जिसके पास ज्यादा है ना तो मखमल के गद्दों पर भी नींद नहीं आया करती। राजा के पास बहुत खजाना था, उस खजाने की दो चाबी थी, एक राजा ने अपने पास रख ली और एक मंत्री को दे दी कि भाई कम से कम खजाना है तो उसकी जांच तो करते रहना, देखते रहना, सुबह शाम कभी वक्त मिले तो खजाना सुरक्षित है या नहीं। एक चाबी मंत्री को दे दी और एक चाबी खुद रख ली। एक दिन क्या हुआ, राजा घूमने निकला। घूमने निकला तो क्या हुआ, राजा ने कहा कि चलो, राजा ने कहा कि चलो आज फ्री हैं, खजाना देख लेते हैं। चाबी तो थी उसके पास, जाकर के खोला कोठरी को, अंदर चला गया। जगमगा रहे हैं हीरे मोती जवाहरात, देख करके मन मुग्ध हो गया। मेरे पास इतनी दौलत, मैंने इतना समेट लिया, इतना बटोर लिया, मेरे से ज्यादा सम्राट, मेरे से बड़ा धनवान दुनिया में कौन होगा। सबको खोल खोल कर संदूक देख रहा, इसमें हीरा है, इसमें मूंगा है, इसमें माणिक है, इसमें पन्ना है, इसमें जवाहरात हैं, सब देख देख करके खुश हो रहा है। खजानों की चमक में आंखें चौंधिया गईं, तृप्त हो गया देखकर, मैंने अपनी जिंदगी में इतनी दौलत बटोरे। हुआ क्या, दुर्भाग्य से वहां से मंत्री निकला। मंत्री ने कहा चलो यार अपन भी खजाना देख लेते हैं, देख तो ले क्या है। वहां क्या देखा कि दरवाजा खुला है। मंत्री ने सोचा रात को ही तो मैं देख के गया था, ये दरवाजा खुला है, राजा सुनेगा तो मुझे फांसी पे लटका देगा, उसने मेरे भरोसे खजाना छोड़ा है। मंत्री दबे पांव गया और बाहर से दरवाजा बंद कर दिया। उसके पास भी चाबी थी, उसने लिया और बड़ा ताला डाल के घोड़े पर बैठ करके भाग गया। जैसे ही भागा, राजा ने पूरा खजाना देखा। अब सोचा कि चलो राजधानी वापस चलते। अब कैसे वापस जाएगा, बाहर से तो मंत्री ताला डाल करके चला गया। ताला डला, राजा दरवाजे खुलवा रहा, चिल्ला रहा है, दरवाजा पीड़ा, कोई खोलो, कोई खोलो। देखो सम्राट है और कहां बंद हो गया, एक कोटले में बंद हो गया। खोलो खोलो, अरे राजधानी हो तो ताली बजाते ही नौकर चाकर आ जाए, जंगल में कौन आ रहा है तुम्हें खोलने के लिए, चिल्ला रहा है कोई खोलो। कहते हैं पूरी रात हो गई, जंगल में खोलने वाला। राजा को बहुत प्यास लगी, पानी, राजा को भूख लगी, भोजन, क्या करे। हीरे की तिजोरी के पास गया, बोले मुझे एक गिलास पानी दे दो, कंठ सूख रहा है मेरा। हीरा कहां से पानी देगा। माणिक मूंगा मोती के पास गया, एक वक्त की रोटी, दो रोटी दे दो मैं तृप्त हो जाऊंगा। सम्राट है, क्या बन गया, भिखारी बन गया, मुझे दे दो। हीरे मोती जवाहरात ने देखा, कौन देगा इसको पानी, कौन देगा भोजन। बाहर जंगल में खजाना गाड़ा है, वहां कोई देखने वाला भी नहीं है। क्या हुआ, कोई नहीं दे रहा। जैसा लगा उस राजा को, जैसे माणिक मोती हीरा कह रहे हो कि पागल, देख तेरी दौलत तुझे एक गिलास पानी भी नहीं दे सकती है। किसके लिए जोड़ा था, किसके लिए बटोरा था, अब आवाज लगाते रहे तुझे कोई पानी देने वाला। मंत्री था तो चला गया। मंत्री को पता लगा कि राजा गायब है, राजभवन में राजा है ही नहीं। उसने कहा राजा कहां गया? पूरे नगर में राजा को ढूंढा। अब उसे क्या मालूम मती मारे को कि मैं ही उसे बंद करके आ गया हूं। पूरे में घूमा, ढूंढते मंत्री के तो होश उड़ गए कि राजा कहां चला गया। सुरक्षा कर्मियों से पूछा, उन्होंने कहा हमें नहीं मालूम राजा कहां गए। पूरे राजधानी में ढूंढते ढूंढते सात दिन लग गए। राजा सात दिन से क्या कह रहा है, पानी दे दो, भोजन दे दो, कोई भी उसे देने वाला। राजा ने क्या किया, सब संदूक के हीरे जवाहरात निकाले, पूरी एक सैया बनाई और उस पर लेट गया। हीरे मोती पर, माणिक पर, जिसके लिए पूरी जिंदगी बर्बाद करते रहा, जिसके लिए सारा जीवन लगा दिया, उस पर सो गया। उसने कहा मैं जा रहा हूं। भूख प्यास से सात दिन में प्राण निकलने लगे राजा के। उसने क्या किया, बोले मैं कुछ लिख करके जाता हूं। तो उस कोठरी में ना तो कागज था और ना पेन था, कुछ नहीं था, कागज कलम दवात कुछ नहीं। राजा ने एक हीरा उठाया, उस हीरे से कट लगाया, खून निकला, उस खून से दीवार पर राजा ने कुछ लिखा। सात आठ दिन बाद मंत्री ने कहा, यार राजा का कहीं पता ही नहीं चल रहा है। अब राजा को तो छोड़ो, अब राजा का जो माल था वो अपने अंडर में कर लेना चाहिए। जैसे ही पहुंचा खजाने की तरफ, चाबी से खोला, क्या देखता है? हीरे मोती की सैया पर राजा लेटा हुआ है। भूख प्यास से उसके प्राण पखेरु उड़ गए, छोटे छोटे कीड़े।